नमस्कार, मैं हूं सत्या राजपूत और आप देख रहे हैं हमारे खास पेशकश पारा मोहल्ला चुनावी हल्ला। जी हां, इस कार्यक्रम के तहत आज हम पहुंच चुके हैं वीर सावरकर वार्ड क्रमांक एक में, जहां जानेंगे जनता को क्या समस्या है और इस वार्ड में कितना विकास हुआ है। अब हम पहुंच चुके हैं वीर सावरकर वार्ड के गली नंबर चार में और इस वक्त हमारे साथ यहाँ के कुछ निवासी हैं, उनसे जानते हैं कि इस वार्ड में किस तरह की समस्या है, पाँच सालों में कितना विकास हुआ है। तो यहाँ आप पाँच सालों से देख रहे हैं, आप इस वार्ड के निवासी हैं, किस तरह की समस्या आपको देखने को मिल रही है, क्या विकास हुआ है?
यहाँ पे बस ये है कि सफाई टाइम से नहीं होती है और बाकी नाली वाली वगैरह साफ़ नहीं होती है बस।
हम्म हम्म हम्म। तो नाली साफ नहीं होती थी यहाँ गंदगी और मच्छरों की समस्या?
हाँ मच्छर यहाँ पे बहुत है नाली साफ़ नहीं होती उसकी वजह से कचरा फंस जाता है उसके वजह से सफाई नहीं हो पाती यहाँ पे एकदम बहुत ज़्यादा डर्टी होता है गंदा होता है।
हाँ। हम्म हम्म। अच्छा, कितने दिनों में होती है सफाई अगर माने तो?
दस पंद्रह दिन में।
अच्छा।
हाँ मेन चीज़ नालियाँ तो साफ़ होनी चाहिए उसके वजह से ज़्यादा मच्छर होते हैं।
हम्म, ये घर घर से जो कचरा उठाने की बात करते हैं, डोर टू डोर कलेक्शन की, तो ये नहीं आते क्या यहाँ उठाने?
हाँ नहीं टाइम से नहीं आते हैं और आते हैं कभी एक दिन कभी दो दिन छोड़ कर आते हैं और टाइम से लेके नहीं जाते हैं।
हम्म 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 हम्म। तो आपके यहाँ जो पार्षद हैं, कांग्रेस से पार्षद हैं सुनील जी, तो उनके काम से आप कितने संतुष्ट हैं आप?
ज़्यादा तो नहीं बट ठीक है।
हम्म हम्म। अच्छा।
कराते हैं ऐसे नहीं कि नहीं कराते बहुत कम ही सफाई होती है बस इतना पता है।
हम्म। मूलभूत सुविधा की बात करें तो यहाँ पे कितना उपलब्ध है, लोगों को कितना मूलभूत सुविधा उपलब्ध कराने में कामयाब रहे हैं पार्षद?
ओ ये मैं नहीं बता सकती।
बिजली, पानी, सफाई।
अच्छा उसके लिए तो ठीक है सब कुछ बेटर है पानी भी टाइम से आता है बाकी सब चीज़ ठीक है।
हम्म हम्म हम्म। जैसे अभी हम बताया कि पानी टाइम से आता है, पानी में शुद्ध पानी होता है? आप नगर निगम के पानी पीते हैं कि घर का बोर है आपका?
नहीं सर नगर निगम का पानी नहीं पीते हम बोर का पानी पीते हैं क्योंकि उतना क्लियर नहीं रहता और फ़िल्टर से भी अगर हम फ़िल्टर करते तो पीने लायक नहीं है पानी।
अच्छा।
और नाली भी साफ़ होता है तो वो कचरा बाहर रख देते हैं और वो हफ़्ते दस दिन में ऐसे जाके लेके जाते हैं उससे कचरा पूरा फिर मच्छर फैलता है गंदगी होती है उसके कारण फिर अभी मेरे भाई को भी वो डेंगू हुआ था मच्छर के कारण।
हम्म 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 हम्म
तो वही साफ़ सुथरा होता नहीं है।
हम्म हम्म
नाली साफ़ करते हैं ऐसा नहीं है लेकिन वो कचरा एक हफ़्ते तक के ऐसे ऐसे बाहर रहता है उसके बाद उठा के लेके जाते हैं।
हम्म। जो निगम का पानी सप्लाई होता है, जो पानी लगे हैं, वो क्या नालियों के माध्यम से आए हैं यहाँ तक? नाली के किनारे किनारे लगे हुए हैं पाइप?
यह सब वहाँ किनारे किनारे में है पाइप।
अच्छा तो कहीं से फूटे भी होते होंगे पाइप जो है?
फूटा वूटा तो नहीं है, फूटा रहता है तो पानी ऊपर आता है, लेकिन ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है।
हम्म। अच्छा तो और किस तरह के विकास कार्य देखें आप यहाँ पे रह रहे हैं सालों से, पहले यहाँ पे क्या कमियाँ थी जिसको पार्षद ने पूरा किया है?
नहीं, अभी पहले जैसे रोड मतलब अलग रहता था, ये रोड में लोग दारू वारू पी के बहुत स्पीड में गाड़ी चलाते, ब्रेकर नहीं बनाते।
हम्म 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 हम्म
यहाँ इतने सारे बच्चे रहते, वो कभी घर से बाहर निकले, सामने तालाब है, वहाँ से लोग दारू पी के एकदम स्पीड में जाते हैं।
हम्म
अब हमारे यहाँ घर में छोटे छोटे बच्चे वो निकल जाते तो उन्हें ठोक देते।
हम्म
ये प्रॉब्लम है, ब्रेकर बनाना चाहिए, ये पूरा प्लेन रोड कर देते सीधा ये।
हम्म हम्म हाँ तो अभी आपने अब आगे आगामी नगरीय निकाय चुनाव है, नए पार्षद का चुनाव करना है, कई उम्मीदवार आपके पास आएंगे, तो आप क्या उनको बोलकर वोट देंगे? आपके पास कुछ मांगे हैं कि ये काम करोगे आप?
नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं है। हम तो यही बोलेंगे कि मतलब जैसे नाली का कचरा बाहर निकालते हैं तो उसे टाइम से साफ़ करो, बस।
हम्म हाँ हाँ हम्म हम्म ठीक। यहाँ युवा साथी हैं, उनसे भी हम जानते हैं कि वो किस तरह की सोच रखते हैं। आप कितने साल के हैं अभी?
पंद्रह।
अच्छा, तो आप यहाँ पे पढ़ाई की क्या व्यवस्था है? आंगनबाड़ी केंद्र है, स्कूल कितने दूरी में है?
स्कूल तो पास पास में हर जगह स्कूल ही है इधर भी स्कूल है टाटीबंध में भी पास स्कूल तो है सब जगह।
हम्म अच्छा, तो सफाई वफाई होता है आपके मोहल्ले में पूरा?
हाँ सफाई तो होता है बस कचरा वाला थोड़ा कभी कभी लेट उट हो जाए दो तीन दिन ना आए वैसे सब ठीक है।
हम्म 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 पानी की समस्या, आपको स्कूल जाना होता होगा सुबह सुबह, तो पानी आपको मिल जाता है नहाने के लिए सुबह?
हाँ मिल जाता है पानी तो रोज़ मिल जाता है।
अच्छा, अब हम आप पहुंचे हैं वीर सावरकर वार्ड के बाजारपारा चौक में और यहाँ के लोगों से जानते हैं यहाँ कितना विकास हुआ है और यहाँ पे किस तरह की समस्या अभी भी बनी हुई है। आप इसी वार्ड के निवासी हैं?
हाँ।
कितने साल से रह रहे हैं यहाँ?
पच्चीस साल हो गए।
अच्छा, 25 साल। तो आप 25 साल से यहाँ का दौर देख रहे हैं, बीते पाँच सालों में, पीछे पाँच सालों में बीते हुए कितना विकास कार्य हुआ है?
विकास तो ठीक हुआ अभी।
हाँ, क्या क्या हुआ है?
रोड बन गया लाइट वाइट लग गया पानी वानी हो गया।
हाँ हाँ अच्छा, अभी क्या समस्या आपको देखने को मिलता है?
हाँ। क्या बताऊँ साफ़ सफ़ाई है
साफ सफाई से संबंधित ही है।
हाँ
साफ़ सफ़ाई सही है।
हाँ
चुनाव आ गया है तो काम में व्यस्त हैं।
चुनाव आ गया है अपने अपने काम में सब व्यस्त हैं।
हम्म हाँ यहाँ और भी लोग हैं, उनसे जानते हैं। आप कितने समय से यहाँ रह रहे हैं?
मेरी उम्र ही पैदा ही की पैदाइशी यही।
अच्छा, तो आपको तो पूरा रूबरू होंगे यहाँ के क्या समस्या है, किस तरह के यहाँ विकास हुए हैं।
पूरा एक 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 चीज़ों से।
पिछले पाँच सालों की बात करें या आपकी पार्षद का, उनके काम से आप कितना संतुष्ट हैं?
पार्षद की तो आप बात छोड़िए, सबसे बड़ी बात तो विकास उपाध्याय जी आए हुए हैं, तब से यहाँ पे काम का थोड़ा सा तरक्की हुई हुई है, क्योंकि वो कांग्रेसी ऑलरेडी यहाँ कांग्रेस का गढ़ है।
हाँ हाँ हम्म हम्म
इससे बहुत बेनिफिट है यहाँ के लोगों को, क्योंकि विकास भैया ने बहुत काम करवाया है यहाँ पे।
हाँ
और संदीप जो है, एक तो व्यक्तिगत रूप से यहाँ से लोगों से रूबरू हैं, उन्होंने भी बहुत उन्हीं के द्वारा काम किया हुआ है।
हम्म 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 हम्म
बस अभी चुनाव प्रचार के नाम से अभी साफ़ सफाई का यहाँ पे बड़ी दिक्कत है अभी, क्योंकि वो प्रचार में लगे हुए हैं, साफ़ सफाई को भूल चुके हैं।
हम्म अच्छा,
बस इतने कहना चाहूँगा और क्या कहूँ भाई बताइए।
तो यहाँ पे जैसे हम बात करें, आपने सफाई की बात की गई है, तो नाली नाली की क्या स्थिति है, मच्छर कितने हुए हैं यहाँ पे?
मच्छर की तो बात ही छोड़ दीजिए, रात के उठा के ले जाएं, इतनी तकलीफ है यहाँ पे मच्छर की तो।
अच्छा, हाँ, तो इसको लेकर कभी बोले नहीं पार्षद को, कभी समस्या को लेकर मच्छर, नाली सफाई को?
उनको खुद को काटता है मच्छर, उनको खुद को काटता है।
हाँ।
उनके पार्षद ऑफिस में इतने सारे झाड़ झक्कड़ है कि इतने मच्छर वहाँ पे ऑलरेडी होंगे।
हम्म
लेकिन समस्या का समाधान तो उन्हीं को करना है, ना कि पब्लिक करेगी।
हम्म हम्म। यहाँ पे जैसे लोगों को कितना पीएम आवास मिला होगा, एक अंदाजन हम बात करें कि लोगों को मिल रहा है यहाँ पे पीएम आवास?
पीएम आवास के बारे में नॉलेज नहीं है भैया, क्योंकि पीएम आवास तो मतलब कि जो घर में रहना सब पीएम ही आवास है, भारत सरकार का दिया हुआ है।
हाँ। हाँ।
वो तो एग्रीमेंट में लिखा रहता है कि ज़रूरत पड़ेगी तो तुमको घर से भी भगा देंगे, इसमें कोई वो बात ही नहीं है।
हाँ। हम्म हम्म।
पीएम आवास तो टोटल जिसका घर है सब पीएम ही आवास है, क्योंकि सरकारी संपत्ति
ठीक। पेंशन वगैरह की बात करें, यहाँ के जो बुजुर्ग हैं उनको समय पे पेंशन?
नहीं बोल सकते उसके बारे में। पेंशन तो यहाँ पे गिने चुने लोगों को ही मिलता होगा मेरे हिसाब से।
हम्म हम्म।
हाँ,
बाकी आपको क्या ऐसा ज़रूरत लगता है कि अब यहाँ पे ये काम होना चाहिए कि इससे हमारे भला हो, यहाँ की पब्लिक को समस्याएं दूर होंगी?
यहाँ पे सबसे जर्जर तो पानी टंकियाँ हैं, जो कि पानी तो ऑलरेडी लाइन से आ रहा है।
हम्म।
पानी टंकियों को यहाँ शो पीस में खड़ा करके रखे हुए हैं जमाने से। जब तक कुछ हादसा नहीं होगा जब तक कि यहाँ से पानी टंकी नहीं हटेगी।
हम्म। अच्छा।
हाँ, और तो और सारे मेन हाईवे है हमारा रोड, वहाँ प्रतिदिन कोई ना कोई एक्सीडेंट होते रहता है, उसमें भी किसी का कोई नज़र नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी कल ही की बात है, परसों की बात है कि एक्सीडेंट हो गया वो डिवाइडर के चक्कर में।
हम्म। हम्म।
यार ये सामने में आप देख सकते हैं, आप दिखा भी सकते हैं, ट्रक खड़ी हुई है, ये कॉलोनी के अंदर में वर्जित है, लेकिन फिर भी ट्रक आती है।
हम्म।
ये हमारे पार्षद जी का कार्यकाल है, नहीं तो यहाँ पे लगा के बंद किया जा सकता है, सब कुछ किया जा सकता है, लेकिन करना चाहे तो।
अच्छा। जैसे आपने बता रहे हैं कि ये सब चीज़ बंद होने के बाद भी हो रहा है, तो लोग निश्चित रूप से शिकायत करते होंगे। पार्षद के पास जाते हैं, पार्षद के पास जाते हैं तो कैसे रवैया रहता है उनका?
छोटी मोटी तो शिकायत रहती है। पार्षद तो वेल गुड है, रहन सहन बातचीतों में तो उसमें कोई दोमत ही नहीं है, उनसे अच्छा आदमी तो कोई दिखेगा नहीं, लेकिन कार्य की बातें होती हैं, कार्य अपने अपने तरीके से अपने अपने सिस्टम से करता है आदमी।
हम्म हम्म। हाँ। हाँ। हम्म।
अब वो भी बंधे हुए हैं क्योंकि सिस्टम के बगैर तो जाके कर नहीं सकते, और सिस्टम यहाँ पे करने देता नहीं जल्दी।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब ये ट्रक ही हैं, जब तक यहाँ पे वो नहीं लगेगा लोहे के गार्ड, जब तक ट्रक अंदर आते रहेंगे, और डिवाइडर है वो जब तक बंद नहीं होगा जब तक हादसा होते रहेगा।
हम्म। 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 यहाँ पे आप चुनाव होने वाला है, अब सभी जगह हो रहा है, नगरीय निकाय चुनाव का बिगुल फूक चुका है, तो क्या आपके मुद्दे रहेंगे कि आपके पास प्रत्याशी आएंगे तो आप क्या चाहेंगे ऐसा वो काम करें कि आप उसको वोट दें?
हाँ, व्यक्तिगत रूप से तो उनको खुद ही देखना चाहिए, क्योंकि वो खुद यहाँ के पार्षद बन रहे हैं कि यहाँ कमियाँ क्या हैं।
हम्म हम्म।
पब्लिक से एक एक से पूछ पाएंगे तो उनका घर बिक जाएंगे।
हम्म।
जो रियलिटी है उनको तो खुद दिखता है सब कुछ, वो खुद यहाँ की पैदावार है कि यहाँ के लोगों को क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, उनको हमसे भली भांति वो जानते हैं।
हम्म। हम्म।
उसी कारण वो पिछला चुनाव जीत चुके हैं। अब इस चुनाव के बारे में उनको खुद समझ में आएगा कि मैंने क्या किया क्या नहीं किया, उससे उनका रिजल्ट आ जाएगा अभी।
हम्म। हम्म।
यहाँ पे आप देख सकते हैं दृश्य, यहाँ पे प्रचार पे निकले हुए हैं, पार्षद प्रत्याशी हैं, उनसे जानते हैं कि उनकी क्या एजेंडा है, क्या वो काम करना चाहती हैं, जिनके आधार पर पब्लिक उनको मत दे। तो हम सीधा उन्हीं से बात करेंगे प्रत्याशी से। आ, क्या नाम लिखते हैं आप?
कमलेश्वरी वर्मा,
कौन से वार्ड से प्रत्याशी हैं आप?
वीर सावरकर नगर वार्ड क्रमांक वन।
जी, तो हम आपसे पहले ये जानना चाहेंगे, क्योंकि आप अपना चुनाव प्रचार में निकले हुए हैं, तो क्या आपके एजेंडा है? पब्लिक के पीछे जा रहे हैं तो क्या आप काम करना चाहती हैं, किस तरह के आपके एजेंडा है?
काम जो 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 अधूरा है उसको हम पूरा करेंगे और जो नया बताएँगे उसको भी करेंगे।
नहीं, क्या एजेंडा है आपको कि आपको आप अगर पार्षद बना दिए तो आप क्या काम करना चाहती हैं कि पहला काम ये होगा? जैसे कांग्रेस सत्ता पे आई, उनने कहा कि हम आते ही किसानों का कर्ज माफ कर देंगे, पच्चीस सौ रुपये में धान खरीदेंगे, तो आपका ऐसा कोई एजेंडा है कि आप कुछ काम करना चाहती हैं? इतने बड़ा तो नहीं, मतलब आपका पार्षद के लेवल जो आपके वार्ड के हित में हो।
नाली है, साफ़ सफ़ाई है, सफ़ाई बहुत गंदगी है यहाँ पे सबसे पहले तो उसको हम साफ़ करवाएँगे सबसे पहले।
हम्म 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 हम्म
और फिर देखते हैं और क्या क्या नया नया प्रॉब्लम आएगा उसको भी।
हम्म हम्म। पिछले समय यहाँ कांग्रेस के पार्षद रहे हैं अभी, तो इसमें आप किस तरह से देखते हैं इनके पाँच सालों को, क्या क्या काम किए हैं उन्होंने, किस तरह की अभी समस्या बनी हुई है?
बहुत शिकायत आ रहा है, उसके कारण हम लोग को बहुत सुनना पड़ रहा है।
हम्म
बहुत शिकायत है कांग्रेस से तो आर डी कॉलोनी में तो खासकर हम लोग को तो जाने ही नहीं दे रहे थे कि नहीं आन, आना इधर।
हम्म हम्म
फिर बताए कि हम लोग बीजेपी वाले हैं, वो कांग्रेसी है। फिर बताए कि हम लोग करेंगे सब काम को, बिल्कुल।
हम्म हम्म क्या समस्या देखने को मिला आपको पिछले पाँच सालों में, क्या किस तरह से विकास कार्य हुए हैं?
विकास कुछ नहीं हो रहा है जो हमारा राजेश मूर्ति ने करवाए थे वो भी काम रुक गए अभी कोई काम नहीं हो रहा है।
हम्म
नाली रोड सब जो है पूरा गंदगी पड़ा है जहाँ देखो गंदगी है।
हम्म स्कूल व्यवस्था है यहाँ कहीं?
स्कूल व्यवस्था तो है लेकिन आंगनबाड़ी भी है।
हम्म आंगनबाड़ी, लोगों को पेंशन
पेंशन के बारे में तो नहीं नहीं।
बहुत लोगों को पेंशन
नहीं पेंशन नहीं है नहीं मिलता
आपको मिलता है पेंशन?
जी नहीं, मेरे को पेंशन नहीं।
है।
अच्छा, यहाँ के जो और भी बुजुर्ग लोग हैं उनको पेंशन मिल रहा है?
पेंशन बिल्कुल भी नहीं है पेंशन करवाना नहीं नहीं मिल नहीं।
नहीं नहीं, किसी को नहीं। लोग पेंशन वाले हम लोगों के पास आते हैं बोलने के लिए कि हम लोगों का कोई काम नहीं हो रहा है।
हम्म
पार्षद कार्यालय में जाते हैं तो कल आना परसों आना ये बोल करके उनको वापस कर दिया जाता है।
हम्म हम्म उनके पास जाते हैं तो व्यवहार कैसे होता है पार्षद का?
पार्षद का व्यवहार तो अभी सही है, कुछ समय पहले से मतलब कि अच्छा, यानी बातचीत तो ठीक ही करते हैं, ऐसे तो कोई हम लोग को जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
हम्म हम्म
बातचीत ठीक करते हैं, लेकिन जो लोग हैं ना वो बोलते हैं हमारा आज बुलाते हैं कल बुलाते हैं, काम नहीं हो रहा है।
हम्म
अभी भी कई लोग इस तरह की बातें बताते हैं।
हम्म हम्म पानी वगैरह की बात करें, आप लोग को जात खासकर किचन के मोर्चे पे रहते हैं, पानी की ज़्यादा ज़रूरत आप लोग को रहती है, समय
जी।
पानी तो हाँ पानी पानी तो समय पर मिल रहा है पानी दो समय आ रहा है एक एक घंटे सुबह एक घंटे शाम को है।
पे मिलता है कि नहीं? पूरे परिवार को आपको करता है, आप निगम के पानी का इस्तेमाल करते हैं?
पानी पूर्ति है। हाँ जी हाँ जी निगम का पानी का इस्तेमाल करते हैं पानी पूरा आ रहा है।
अच्छा, शुद्ध पानी होता है?
हाँ जी शुद्ध पानी है।
जी, आप लोग किस तरह से देखते हैं?
इस बार का पार्षद कुछ काम नहीं किया है भैया।
हम्म हम्म
बिल्कुल।
नाली कचरा सब पड़ा है गंदगी।
हम्म
पहले तो जैसे नल वल बंद हो जाता है टैंकर व्यवस्था होता तो कुछ नहीं होता।
हम्म हम्म
अभी दो चार रोज़ जैसे बंद था तो उसमें टैंकर का व्यवस्था था ही नहीं।
बरसात के दिनों की बात करें तो कैसे स्थिति होती है बरसात में, गर्मी के दिनों में? अभी तो
बरसात में क्या है नालियाँ जाम तो रहेंगी कचरा साफ़ नहीं होता तो नालियाँ जाम होंगी।
हम्म। आप ये पार्षद के पाँच सालों को किस तरह से देखते हैं, क्या विकास कार्य हुआ है, अभी क्या समस्या बनी हुई है?
आज अपन वार्ड नंबर एक में आप लोग हो और वार्ड नंबर एक में आप गली गली मोहल्ले मोहल्ले में जाके देखिएगा, जो स्थिति आज से पाँच साल पहले हमारे यहाँ के पार्षद मनीष ध्रुव होते थे, जो उसने कराया और जो राजेश मूणत ने यहाँ करके गया, वही स्थिति अभी भी कायम है।
हम्म हम्म
यहाँ का न रोड बना है न नाली बना है। आज अगर किसी कांग्रेस के घर के सामने का रोड बना है तो वो भी संदीप के साहू के समय का बना हुआ है। वो भी रोड बनाने वाला राजेश मूणत जी हमारे हैं। आज जो स्कूल बना है वार्ड नंबर में, उसको भी बनाने वाले में हमारे राजेश मूणत जी हैं और वो भी उसी समय बना था जब वो समय हमारा पार्षद हुआ, मनीष ध्रुव हुआ करता था। आज जो यहाँ आंगनबाड़ी की समस्या की बात कर लेते हैं, आंगनबाड़ी भी यहाँ जो बनाने वाले हैं वो भी राजेश मूणत जी ने बनाया था, यहाँ के पार्षद मनीष ध्रुव ने बनाया था। आज अपन जो भी विकास हुआ था वो पाँच साल पहले के हुआ था। जब से संदीप साहू आए हैं वार्ड नंबर एक में, ना विकास हुआ है, ना यहाँ की गंदगी साफ हुई, ना यहाँ की किसी की सुनवाई होती, ना किसी भी चीज़ की हुई है कमी। आज जो स्थिति है आज वही स्थिति है जो पाँच साल पहले था और जो विकास हुआ है आज से पाँच साल पहले की विकास हुई, आज वो स्थिति यहाँ पे नहीं है जो एक पार्षद के नाते हुआ।
पाँच सालों में पार्षद ने क्या किया जब पाँच साल पहले सब कुछ हुआ है तो?
कुछ भी नहीं किया। उस समय सब कुछ किया था जब हमारा पाँच साल पहले सरकार जब हुआ करती थी, हमारे पार्षद हुआ करता। आज इस पाँच साल में ना रोड बना है, ना नाली बनी है, ना किसी की सुनवाई होती, ना कोई पूछ खुलने का मैदान है, ना इस इस कॉलोनी में आसपास में देख लिया जाए सात आठ गार्डन है, ना उस गार्डन का नवीकरण हुआ है, ना उसका सौंदर्यीकरण हुआ है, ना किसी तालाबों का सौंदर्यीकरण हुआ है। किसी भी मैटर में पूरी तरह से सरकार फिर रही है और यहाँ के पार्षद वार्ड नंबर एक के फिर रहे हैं।
तो ये सब समस्या होने के आपने जैसे गिनाया ये ये समस्या है, इसको लेकर कितने बाद आप पार्षद के पास गए हैं?
पार्षद के पास अपन अनगिनत बन गए हैं। इसके बाद हमने अपने मंत्री जी के पास गए थे, जहाँ तक जब तक मंत्री थे उसने अपना सारा काम कराया।
हम्म
जब मंत्री जी चले गए तो आज की डेट में एक साल से कुछ भी नहीं हुआ है।
हम्म
और रही बात पानी की, पीने की बात कर रहे हैं, आज अगर हम नगर निगम के पानी की पानी की बात कर लूँ मैं, तो आज आप पानी को भर के घर में रख ले, उसको जब तक हम मशीन में फॉलो नहीं करेंगे वो पीने के लायक पानी नहीं है। इस समस्या को लेकर हम जोन कमिश्नर को एक ज्ञापन भी देखे थे कि एक नाले में कीड़ा भी निकल गया था, यही सब्जी मार्केट के पीछे वाला एरिया है, उसमें कीड़े भी निकल गए तो उसको सैंपल ले जाके हम जोन कमिश्नर को दिए थे, जिसकी सुनवाई आज तक नहीं हो पाई है।
तो अभी आपने सुना यहाँ के स्थानीय लोगों को, यहाँ के अभिभावी उम्मीदवार को, जिनका साफ कहना है कि यहाँ अभी भी समस्या बरकरार है और उन्हीं समस्याओं के समाधान के आधार पर उनका एजेंडा है। अगर उनको उस पद पर लाया जाता है तो वो प्राथमिकता उनका वही होगा जो समस्याएं उनको दूर करेंगे। फिलहाल यहाँ जनता की मिलीजुली प्रतिक्रिया मिल रही है। अब देखना ये होगा कि जनता किसको प्रत्याशी चुनकर पार्षद पद पर बैठाती है।
इस वक्त हम वार्ड क्रमांक जवाहरलाल नेहरू वार्ड क्रमांक दो में पहुँचे हैं और यहाँ पे तमाम जनता यहाँ पे उपस्थित है। यहाँ जानते हैं कि यहाँ किस तरह की समस्या व्याप्त है और पाँच सालों बीते पाँच सालों में क्या विकास कार्य हुआ है। तो यहाँ के पब्लिक से हम सीधे बात करते हैं और उनसे उनकी राय जानते हैं। आ, आपका नाम जानना चाहेंगे, क्या नाम लिखते हैं आप?
राजकुमार गिरी।
कितने सालों से यहाँ रह रहे हैं?
यहाँ करीबन पंद्रह बीस साल से रह रहे हैं।
पंद्रह बीस सालों से। आप पंद्रह बीस साल का दौर इस एरिया में देखे हैं, पहले कैसा था अब कैसा है?
कोई परिवर्तन नहीं दिख रहा है।
क्या समस्या बनी हुई है अभी आप तक यहाँ आप देख रहे हैं कि इस वार्ड में है, क्या समस्या है? आपके पार्षद के जो हैं पाँच साल के जो राधा प्रीतम जी जो हैं पार्षद, उनके द्वारा क्या क्या कार्य किया गया है, उनके कार्य से आप कितना संतुष्ट हैं?
सब खैर बिजली पानी तो व्यवस्था कर ही दी है। बिजली पानी तो व्यवस्था है ही है।
हम्म
और वही रोड वोड का समस्या है।
हम्म हम्म
यही समस्या है।
अच्छा, यहाँ लोगों को पेंशन वगैरह मिल रहा है?
नहीं पेंशन वगैरह तो नहीं मिल रहा है।
अच्छा, राशन कार्ड बना हुआ है सबका?
हाँ राशन कार्ड सबका बना हुआ है।
समय पे मिल जाता है राशन?
हाँ मिल जाता है।
अच्छा, तो यहाँ पे पानी की सम, पानी जो है सफाई की व्यवस्था?
सफाई का व्यवस्था तो नहीं है वही नगर नल है निगम का एक बोर भी है।
हम्म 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 तो जो निगम का नल है तो पानी आपको समय में मिल रहा है?
हाँ सुबह शाम आता है।
अच्छा, जिस दिन नहीं आता तो उस दौरान कैसे करते हैं?
भेज दे नहीं आता है उधर उधर भटकना पड़ता है।
अच्छा, यहाँ और भी लोग हैं उनसे जानते हैं, चूँकि यहाँ पे पीछे से बहुत सारे यहाँ पे विरोध दर्ज करा रहे हैं, इनसे जानते हैं कि किस तरह की समस्या है। आपके यहाँ क्या क्या समस्या है, क्या विकास कार्य हुआ है?
हमारे तरफ पाँच साल हो गए पंच पार्षद बने हुए।
हम्म हम्म
पार्षद अभी तक मोहल्ला में नहीं आए हैं।
हम्म हम्म हम्म
देखने नहीं आते हैं पीतम ठाकुर। और समस्या बताने से उसका घर भी जाओगे तो भी नहीं आते हैं झाँकने यहाँ।
हम्म हम्म
और या गंदगी में हम लोग सब बसे हुए हैं।
हम्म
और सब जगह सर्वे होते हैं।
हम्म
हमको हमारे यहाँ क्यों सर्वे नहीं हो रहे? काहे के लिए मकान बनाने के लिए कुछ नहीं दे रहे हैं।
हम्म
हम लोग झोपड़पट्टी में बसे हुए हैं।
हम्म हम्म
पानी आते हैं सुबह शाम। नहीं आने से हम लोग इधर उधर भटकते हैं।
हम्म
बो, बोलोगे तो टैंकर भी नहीं भेजते हैं। यहाँ पे बोरिंग का भी समस्या है।
हम्म हम्म
बच्चे लोग इधर उधर पढ़ने जाते हैं।
हम्म हम्म
ना पास में स्कूल नहीं है। ही हीरापुर जाते हैं बच्चे लोग ना आंगनबाड़ी नहीं है।
नाली वाली इसके यहाँ है नाली,
नहीं नहीं कुछ
नहीं है नहीं है
पानी निकासी के लिए
नहीं है नाली वाली नहीं है
नहीं है नाली
है।
कोई चीज़ का समाधान नहीं है।
नहीं है नहीं है भैया नाली। नाली नहीं है।
हम्म सफाई होता है यहाँ?
ना रोड भी नहीं बनी हुई।
सफाई कुछ नहीं होता है।
कोई आता है यहाँ साफ डोर टू डोर कचरा उठाने वाले?
कोई देखने नहीं आता है। कुछ नहीं कुछ नहीं कोई नहीं आते हैं।
हम्म कैसे करते हो आप लोग ये सफाई वफाई?
क्या करते भैया जैसे पड़े हैं वैसे पड़े रहते हैं क्या करेंगे?
हम्म छोटे छोटे बच्चे दिख रहे हैं यहाँ पे, कितने लोग यहाँ, कितने परिवार रहते हैं यहाँ लगभग अंदाजन बोले तो?
ढाई तीन सौ है।
हाँ, तो यहाँ बच्चे लोग कैसे करते हैं? यहाँ सामने गंदगी है, खुला नाला है।
खेलते रहते भैया पड़े रहते हैं जैसे तैसे क्या करेगा? कहाँ जाएगा?
हम्म
कहाँ खेलने जाएगा भैया अपने घर द्वार को छोड़ के बताओ ना।
और यही रहेंगे भैया यही हम लोग का ये है सब।
हम्म हम्म। आप बहुत बता रहे हैं क्या क्या हुआ क्या समस्या है यहाँ?
समस्या है ना भैया अभी गर्मी में फिलहाल पूरा नल वल को तोड़ दिया था है?
क्या क्या समस्या है? हाँ हाँ
और क्या की थे रोड को खन दिया है पूरा यहाँ घर तक आते तक उस पर
हाँ हाँ। और और क्या समस्या?
है? हम लोग गर्मी में पानी के लिए तड़पते थे बोले है पूरा नल वल तोड़ दिया है जाके देख लो अभी तक है?
हाँ हाँ हाँ
ये कोई तरीका है कि हम लोग यहाँ से नहीं जाएँगे?
हाँ
पार्षद बना है वो भी ना मतलब रहता है तब आता है मतलब नहीं है तो आता नहीं है।
हाँ हाँ। यहाँ कौन पार्षद है आपको पता है पार्षद का नाम?
वही कोटा वाला है
कौन लड़ महिला है या पुरुष है?
महिला है।
महिला।
हाँ और कभी नहीं आई है जब से जीती कभी नहीं आती है।
आई है कभी यहाँ चुनाव जीतने के बाद? अच्छा आप गए हैं वहाँ कभी?
आ गए थे ना एक बार।
हम्म तो यहाँ आप लोग के सरकार के योजना का फ़ायदा मिलता है?
हाँ हाँ बोलती है।
आप लोग
नहीं मिला है कुछ नहीं मिला है सर हम लोग।
आप लोग का राशन कार्ड बना हुआ है?
खाली राशन बस खाने से हो जाएगा बताओ तो।
नहीं, बना हुआ है राशन कार्ड।
क्या बना है?
और क्या क्या मिलता है? मेडिकल कैंप वगैरह लगता है यहाँ?
नहीं कुछ नहीं। यहाँ तो एक ठो आंगनबाड़ी नहीं है टीका लगाने के लिए वहाँ वहाँ भटकते हैं।
हम्म।
आए?
इसकी शिकायत कहाँ कहाँ की हो आप लोग?
कहाँ कहाँ है? अब आप ही आए तो कोई आता है उसी के पास करते हैं शिकायत।
नहीं, किसी विधायक के पास, पार्षद के पास, कलेक्टर के पास।
किए है भैया यहाँ चलो वहाँ जाते हैं।
हाँ।
हमको यही घर चाहिए हमको भी पट्टा चाहिए।
हम्म
सब बस्ती बस्ती में दे रहे हैं काहे के लिए बस्ती में दे रहे हैं? सरकार झोपड़पट्टी वाले के लिए क्यों नहीं दे रहे?
हाँ हाँ।
वो पट्टा पट्टा दिया जाए और हमको भी यहीं पे मकान बनाने के लिए पैसा चाहिए।
हम्म हम्म हम्म। मतलब आप लोगों को अभी तक प्रधानमंत्री आवास नहीं मिला है।
हम यहाँ से कहीं नहीं जाएँगे। हाँ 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 नहीं मिले कुछ नहीं मिले हम अल्लाह।
हम्म हम्म। आप लोग के यहाँ सुलभ शौचालय बना हुआ है घर घर?
हाँ घर पे है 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 वो है शौचालय है।
हाँ। किसने बनवाया है इसको?
वो ये बनाए हैं वो अपना वो बजरंग निषाद पार्षद था ना वो पानी का और वो जो अपना राणा कुमारी।
हाँ। हाँ।
पैसा दे हन तब बने हैं।
हम्म।
पंद्रह सौ दो हज़ार पैसा ले ले हवा तब कौन ले है कौन ले जो जो बड़े है वो ले है।
कौन लिया पैसा? कौन कौन?
कौन है वो कौन पैसा ले?
नहीं वो ये बजरंग निषाद रही तो
चौबीस सौ चौबीस सौ रुपया ले है।
कौन लिया पैसा कौन लिया?
अब ये मालूम नहीं है कि कौन लिया है लेकिन चौबीस नाम नहीं जानते हैं।
नहीं आप लोग पैसा किसको दिए हो? आप पैसा किसको दिए हो?
वो ठेकेदार रही से उसी के हम लोग दिए हैं चौबीस चौबीस सौ रुपया।
अच्छा अच्छा।
हाँ सब दिए।
यहाँ और युवा साथी हैं उनसे जानते हैं आप यहाँ रह रहे हो किस तरह की समस्या का सामना कर रहे हैं आप?
हाँ। रह रहे साहब देख रहे हो झोपड़पट्टी में रह रहे हैं यहाँ देख रहे हो कचरा मुटरा सब है।
हाँ हाँ।
लेकिन यहाँ साफ़ सफ़ाई होना चाहिए रोड बनेगा कोई बात नहीं लेकिन यहाँ इंसान भी तो रहना चाहिए।
हाँ। हम्म
सब बोल रहे हैं यहाँ तो तोड़ के चले जाएँगे बोल रहे लेकिन तोड़ना जो बोल रहे हैं यही रहेंगे हम लोग।
हम्म हम्म हम्म
यही जो रहेंगे जो सेफ्टी जो बनाया है सब हम लोग पैसे दिए हैं।
हम्म हम्म
सब जन पैसा जो बनाया है उसको पैसा दिए बारह बारह सौ दिए लेकिन सेफ्टी उतना भी नहीं बना है।
हाँ।
हाँ छोटा सा बनाया है उतना गड्ढा भी नहीं हुआ है तीन इंच बस गड्ढा हुआ है। ना ऊपर से मतलब जो ढलाई करते नीचे वो भी नहीं है।
हम्म हाँ हाँ।
ऐसी है मतलब ऐसी बना के दिया है।
अच्छा।
हाँ सेफ्टी नहीं तो देख लो जाओ किसी के भी घर में देख लो वो ऐसी बना है।
हम्म हम्म अच्छा।
हाँ और बारह बारह सौ रुपये लिया है सबसे लिया है।
ठीक। यहाँ पे और भी लोग हैं। आ, दादी हम आपसे जानेंगे कि आपको पेंशन मिलते पेंशन मिलते?
हाँ बोला बोल ना तोला।
कैसे?
का?
पेंशन नहीं मिले मोला कह के बोल।
नहीं नहीं नहीं।
पेंशन मिलथे?
पेंशन नहीं मिले।
निराश्रित पेंशन, राशन कार्ड बने हैं, मिलते चावल समय में?
नहीं नहीं। हाँ।
हाँ, अउ का जरूरत हवय तोला?
मोला निराशी मिलना चाहिए पर।
घर
इधर
घर हवय तोर? घर मिले?
नहीं।
सबके समस्या भैया।
का का समस्या हवय?
फ़िलहाल तो रोड के समस्या है।
हाँ
घर द्वार में ठिकाना नहीं है।
हाँ।
टोढ़ी टोढ़ी कैसे तोड़ दी तो हमन कहाँ जाबो गरीब आदमी?
हम्म अभी अभी चुनाव हवय, फिर अभी अब आप वोट मांगे लाही है ना, तो का कही हो मन ला?
हैं? चार ठो बाल बच्चा पाला थन तेला। वो तो बोल देते आओ आओ बोलते ये बनाबो वो बनाबो बाकी बन गए ओकर काम बन गए बाहर चल जाता है गरीब आदमी चल देखत रहा अब आई अब आई करके।
हाँ हाँ। तो आ, पिछले वाले पार्षद आई से यहाँ घूमे ले एक बार?
कुछ नहीं बनाने वाला। वो तो कभी नहीं आवे कभी नहीं आवे जाबे तो मिल जाही तो मिल जाही ऐसा नहीं मिलने वाला।
हाँ। तो यहाँ और भी लोग हैं, स्थानीय लोग, उनसे जानते हैं।
हमार मन के कहाँ अरे हमार मन के घर द्वार नहीं है और का निरा निराशी भी नहीं लिखा है।
दादा का समस्या हवय? हाँ तो को बता नहीं, पेंशन नहीं मिले?
कहाँ मिले? नहीं मिले।
अच्छा, तो कोनो कहे हो कि मोल नहीं मिलेगी कि कोनो आवेदन दे हो?
हाँ आवेदन तो वहाँ दे रहे हैं।
अच्छा।
वो जगह ईटा हाँ और कैसे?
हम्म हाँ।
हाँ। नहीं है कुछ नहीं है।
हाँ हाँ।
हाँ ओकर से मन।
हम्म।
हो।
तो यहाँ लोगों से हमने सुना, इस तरह की प्रतिक्रिया आ रही हैं। यहाँ और जानते हैं कि इनको और क्या समस्या है। यहाँ जानते हैं कि गर्मी के दिनों में क्या स्थिति होती है यहाँ से, गर्मी के दिन में पानी वानी की ज-
गर्मी पानी गर्मी के दिन में ना कभी आथे कभी नहीं आवे ना, तो एती ओती भटक भटक के भरथन।
हम्म हम्म
ये मेर बोरिंग उरिंग कुछ नहीं है।
हम्म हम्म,
और वो नल आगे तो आगे गर्मी में नहीं आवे तो पानी की परेशानी हो जाते।
हाँ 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 हाँ
और लाइन लगे बर लगे लाइट है, लेकिन लाइट वाला बलाथन तो वो बेचारा मन आग बना देथे।
हाँ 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 हाँ। बताओ क्या बता रहे थे आप, क्या किस तरह के? हम्म
मैं यही बोल रहा था कि देखो भैया सुनो, मेरे बात को सुनो, ये क्या है हमेशा कचरा रहता है, बात सुनो, कचरा रहता है।
हम्म हम्म हम्म
रोड बनाने के लिए मान लो कि सरकार बोल दिया है, ठीक है, बोल दिया ना, हैं, तो इस रोड को कब तक बनेगा, हम तो कब तक ये, ये चीज़ में रहेंगे, मच्छर माचिस में बताओ आप,
हम्म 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 हम्म। कब से बोल रहे हैं कि रोड बनेगा?
क्या
कितने दिनों से बोल रहे हैं कि रोड बन?
बहुत दिन से हो गया है हमको। अभी देखो रोड, चलो आपको दिखा रहा हूँ, रोड वहाँ तक आ गया है, इधर क्यों नहीं बन रहा है?
हम्म हम्म
काहे सबको तोड़ने के लिए बोल रहा है? तो बोरोगे तो तोड़ोगे तो मुआवजा दोगे ना, हैं?
हम्म हम्म हम्म
नहीं दोगे
हम यही रहेंगे बोल।
आंटी? ठीक है, कहीं भी सरकार देगा ना, कहीं भी देगा, लेकिन जहाँ अपना जगह में देगा हम जाने के लिए कोशिश कर रहे हैं।
हम्म
कैसे चाची, गलत नहीं बोल रहे हैं, ठीक है, उस चीज़ को हमको चाहिए।
हम्म हम्म हम्म।
हाँ, पानी तो हमको मिल रहा है।
ठीक है, अभी ये तो सारे समस्या लोगों ने बता दिया।
हम्म,
अब ये है दिक्कत कि आप लोग की जितनी समस्या है इसका समाधान हो।
हम्म।
कैसा पार्षद चाहते हो आप? अपने बीच से लाओगे?
अब जैसे आप बोलो, हम चुनने के लिए तैयार हैं। देखो नहीं,
नहीं नहीं नहीं, आपका सोच है, आपका मोहल्ला है, आपका समाधान करना है।
मोहल्ला कब है, क्या मोहल्ला, मोहल्ला से हमारे से क्या मतलब?
हाँ बताओ।
जो कोई सुविधा नहीं दे रहा है तो मोहल्ला से क्या मतलब हमको?
हम्म
जब मोहल्ला से कौन मान लो कि जो मोहल्ला में सुविधा नहीं दे रहा क्या है?
हम्म हम्म
हम किसको चुने? बस आप ही बताओ ना किसको चुने?
हम्म हाँ
हैं? किसको चुना आप बताओ किसको?
हम्म नहीं तो आप भाई देखिए हर पार्टी से लोग आते हैं हर पार्टी से लोग आते हैं वही बोल रहे हैं तो आपको कैसा उम्मीदवार कैसा चाहिए कैसा उम्मीदवार चाहिए आपको?
आने दो आने वाला से मतलब नहीं है। आने वाला से मतलब नहीं भाई मेरे बात सुनो। हमको वही चाहना चाहिए उम्मीदवार कि जो आप हमारे मोहल्ला में हमको सबको दीदी बहन भाई सब है उसको सुविधा मिलना चाहिए।
हाँ। हाँ।
अब उसके लिए ना अगर नहीं करेगा तो मोहल्ला टूटने के लिए ना मैं कदम पहले उठाऊँगा।
हम्म हम्म हम्म।
और तोड़ेगा भी नहीं।
पहले जो जो अभी वोट मांगने आएँगे यहाँ अब क्योंकि आएँगे ही चुनाव है कुछ दिन इक्कीस तारीख को है तो उसे उनको क्या कहोगे आप?
हाँ। आने दो तो उससे मतलब क्या हमको उससे मतलब नहीं। हम कहेंगे कि वोट नहीं देने को तेरे को।
हाँ।
हाँ हम वोट नहीं देंगे ना भैया।
हाँ।
काहे? हमारा चाची है यहाँ बहन है यहाँ सिस्टर है आ, मम्मी है तो हम क्यों देंगे वोट?
हम्म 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 हम्म
जब हमारा सुविधा नहीं देगा तो उसको वोट नहीं देंगे।
हाँ।
ठीक है?
ठीक।
हाँ।
तो अभी आपने सुना इन लोगों को, को जिनका इतना समस्या है कि ये लोग बोलने में भी इतने ज़्यादा आक्रोशित हो रहे हैं कि ये लोग अपने समस्याओं के समाधान अपने समस्या के समाधान के लिए बार बार जनप्रतिनिधियों के पास जाते हैं लेकिन इनके समस्या का समाधान आज तक नहीं हो सका है।
अरे तोड़ भी देगा सुनो तोड़ भी देगा। उसको रहने नहीं मैं दूँगे यहाँ।
बहरहाल इनका कहना यह है कि अगर इनकी समस्या का समाधान नहीं होता है तो ये जो यहाँ अभी मतदाता उम्मीदवार जो प्रत्याशी यहाँ पर मतदान मांगने आएँगे उन ये लोग चुनाव बहिष्कार की बात कर रहे हैं। तो फिलहाल देखना ये होगा कि इनके समस्या का समाधान कब होगा लेकिन आज फिलहाल आज के लिए हमारा इतना ही कल और मिलेंगे किसी अन्य वार्ड में।